Hello friends, knitting design में देखिए प्यारी से cat की design है आप इसे किसी भी sweater में, blanket पे, कहीं भी बनाए जैकेट पे बहुत ही खुफसरत design है इस design को मैंने 38 फंदों में बनाया है और ये cat की design जो है, वो 33 फंदों में ही बनी है तो आएए देखते हैं किस design को हम कैसे बनाएंगे इसकी first row, first row में पहले हम blue color से 2 फंदे बनाएंगे ये देखिए 1 और 1, 2 और इसके बाद हमारा ये black color आजाएगा और black color से हम 7 फंदे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 फंदे ये black के हो गए एक हमारा ये blue से रहेगा एक हम black से बनाएंगे और फिर 8 फंदे हमारे blue के 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 फंदे ये हमारे blue से हो गए फिर एक हम black से बनाएंगे अब blue color से 1, 2, 3, 4, 5 फंदे ये blue के हो गए एक हम black से बनाएंगे और इसके बाद जितने भी फंदे बचे हैं उन्हें हम blue से बनाएंगे ये देखिए second row है second row में मैंने blue के उपर सारे blue कर ली है ये जो एक black फंदा है इसे भी हम blue से बनाएंगे ये blue कर लिया एक हम black से करेंगे और इसके बाद फिर हमारा blue color एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और एक, बारा ये हमारे 12 फंदे blue के हो गए अब यहां से हमारा black color एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस और आखरी के दो फंदे हमारे blue से रहेंगे ये देखें, row number 3 है, जिसमें ये दो blue को दो blue से बनाएंगे और जितने हमारे black होने हैं, black से ही बनाएंगे ये दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, ये दस, दस फंदे black हो गए अब हमारा blue color, एक, दो, तीन फंदे हम blue से बनाएंगे फिर black color, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ ये साथ फंदे हमारे black हो गए, एक हम blue से बनाएंगे एक हमारा ये black color, और इसके बाद के फिर सारे फंदे हमारे blue रहेंगे ये देखिए row number 4 है जिसमें ये blue के उपर सारे blue हो गए है अब यहां से हमारा black color और black से हम सारे फंदे black बनाएंगे और पूरी ये last में जहां तक ये black है वो black रहेगा और आखरी के दो फंदे जो blue हैं उन्हें हम blue color से बनाएंगे ये देखिए ये जहां तक मेरा blue था वहां तक blue है और इसके बाद 20 के हमारे सारे फंदे black में ने कर लिया और दो blue के उपर दो blue हो गए है ये देखिए हमारी row number 5 है जिसमें दो blue के उपर दो blue ही रहेंगे अब हमारा black color एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ साथ फंदे black के बाद हमारा ये pink color आ जाएगा पिंक color से एक ये देखिए एक हो गया pink, एक और दो फंदे pink के और इसके बाद black color है black के उपर हमारे सारे फंदे black color से ही रहेंगे ये देखिए पूरे black के उपर black हो गए ये भी फंदा एक black और एक ये blue फंदा इसे भी हम black से बनाएंगे और फिर इसके बाद के सारे फंदे हमारे blue है ये देखिए हमारी row number six है six में भी मैंने जहां तक blue थे उन्हें blue कर लिया है और ये देखिए black color आगया है black के उपर black से हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक साथ साथ फंदे black के बाद हमारा यहां पर white color आ गया ये white color को add कर लिया और white color से एक हम white से बनाएंगे फिर हमारा black color एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे ये black के हो गये एक, दो हमारे pink color पर black color ये दो, तीन, चार, पांच, और आखरी के दो फंदे हमारे blue है और यहां पर ये देखिए मैंने दोनो blue को अलग-अलग लगाया है इधर का blue एक दर है और इस दर तो हमारी ये design बीच में नहीं खिषती है ये देखिए अब हम row number seven पर हैं दो blue को दो blue से ही बनाएंगे ये black color एक, दो, तीन, चार पंदे black अब हमारा pink color एक, दो हम pink से बनाएंगे black color एक, दो, तीन, चार, पंच, छे, साथ फंदे ये black से हो गए देखिए फिर हमारा white color आजाएगा एक, दो, तीन, चार, पंच फंदे white के अब black color एक, दो, तीन, चार, और पंच फंदे ये black हो गए ये देखिए और इसके बाद के हमारे सारे फंदे blue रहेंगे ये देखिए हम रो नमबर 8 पे हैं जिसमें blue के उपर सारे blue हो गए हैं ये एक फंदा जो blue है इसे हम ब्लैक कलर से बनाएंगे ये एक black, दो, तीन, चार, पंच, छे फंदे black के और white कलर एक, दो, तीन, चार, पंच, छे फंदे white के फिर black कलर एक, दो, तीन, चार, पंच, छे और एक साथ और एक pink के उपर हम pink कलर से ही बनाएंगे और फिर चार black को चार black से करेंगे और लास्ट के जो दो फंदे blue हैं उन्हें blue कलर से बनाएंगे ये देखे, अब हम row number 9 पे हैं जिसमें blue कलर से एक उतारा, दो, और एक, तीन फंदे ये blue से हो गए एक, दो black, एक हमारा ये pink कलर से, फिर black कलर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे ये black से हो गए अब white के उपर white कलर से, एक हम white से बनाएंगे एक, दो black, white कलर से, एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे ये white से हो गए इदे के चार white के बाद हमारे black कलर से, एक, दो, तीन, चार, पांच, और एक, छे फंदे ये black से हो गए अब बागी के सारे फंदे हमारे blue रहेंगे ये देखे हम row number 10 पे हैं, जिसमें blue के उपर सारे blue होगे हैं ये पीछ वाले जो दो blue बचे हैं, इन्हें अब हम black कलर से बनाएंगे ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, आठ फंदे black हो गए अब हमारा यहां white कलर, एक, दो, तीन पंदे white से, एक, दो, तीन हम black से बनाएंगे एक हमारा white, और फिर black कलर से, एक, दो, तीन पंदे black, अब यहां पे एक हमारा ये red कलर आजाएगा और इसके बाद के फारे पंदे हम black से बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और आखरी के दो पंदे जो हैं, उन्हें हम blue कलर से बनाएंगे ये देखें, row number 10 तक मेरी, इस तरह से ये cat की design, यहां पे ये इसके आखे बन रही हैं, तो आप हम row number 11 पे हैं, तो इसमें हम blue कलर से ये एक, दो, तीन, चार, पांच, ये पांच फंदे हमारे blue से हो गए, अब हमारा black color, एक, दो, तीन, चार पंदे ये black से हो गए, पिर red color, red से हम एक, दो, तीन पंदे red से, ये देखें, तीन red के बाद हम black color लगाएंगे, black color से, एक, दो, तीन पंदे ये black से, एक हम white से बनाएंगे, एक हमारा ये black, फिर white color, एक, दो, तीन पंदे ये white से, पिर black color, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और 11, ये 11 पंदे हमारे black हो गए, और बाकी के सारे पंदे हमारे blue color, से रहेंगे यह देखें हम रो नॉमबा 12 पे हैं जिसमें यह ब्लू कलर से एक तो तीन चार पांच छे फंदे यह ब्लू से हैं अब हमारा ब्लैक कलर एक दो तीन ब्लैक अब यहां पे हमारा यलो कलर भी आ जाएगा तो एक, दो फंदे हम यलो से बनाएंगे ब्लैक कलर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ आठ फंदे हमारे ब्लैक, वाइट कलर एक, दो, तीन फंदे वाइट फिर हमारा ब्लैक कलर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा बारा फंदे ये ब्लैक हो गए और साइट में चार फंदे जो हैं वो ब्लू कलर से रहेंगे ये देखे, रो नमबर थार्टीन है जिसमें ब्लू कलर से एक उतारा दो, तीन फंदे ब्लू से अब हमारा ब्लैक कलर एक, दो, तीन, चार, पांच और ये हमारे सारे ब्लैक होते जाएंगे ये वाइट फंदे भी ब्लैक और जहां तक हमारा यलो के पहले तक सारे फंदे हम ब्लैक कलर से बनाएंगे ये देखे, ब्लैक के उपा हमारे सारे ब्लैक हो गए अब हमारा यहां पर यलो कलर है यलो कलर से हम एक, दो, तीन, चार फंदे यलो से, फिर ब्लैक कलर, एक, दो हम ब्लैक से बनाएंगे, और इसके बाद हमारे पाँच फंदे बचे हैं, जिने हम ब्लू कलर से बनाएंगे. देखें, रो नमबर हम फोर्टीन पे हैं, इसमें ब्लू कलर से एक उतारा, दो, तीन, चार फंदे ये ब्लू से, और ब्लैक कलर से एक, दो हम ब्लैक से बनाएंगे, यलो कलर, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे यलो, और इसके बाद हमारा ये ब्लैक कलर आजएगा, और यहां से देखें पूरे जो है, ब्लैक के उपर ब्लैक रहेंगे और ब्लू के उपर ब्लू रहेगा, ये देखे रो नमबर 15 है जिसमें ये 3 ब्लू को ब्लू से ही बनाएंगे अब हमारा ब्लैक कलर एक, दो, तीन, चार फंदे ये ब्लैक से फिर हमारा वाइट कलर आजाएगा एक, दो, तीन, चार फंदे ये वाइट के अब यहां से हमारा ब्लैक कलर और यह देखिए जहां तक यलो के पहले तक जो ब्लैक है उसे हम पूरा ब्लैक कलर से बनाएंगे यह देखिए यलो के पहले तक मैंने पूरा ब्लैक कलर से बना लिया है अब यलो के उपर यलो कलर से ही लगाएंगे एक, दो, तीन, चार पंदे यह यलो के रहेंगे अब हमारा ब्लैक कलर आ जाएगा ब्लैक कलर से एक, दो, तीन पंदे ब्लैक और साइट के चार पंदे हमारे ब्लू कलर से रहेंगे यह देखिए रो नमबर हमारी 16 है जिसमें ब्लू कलर से एक उतारा दो तीन चार पांच फंदे ब्लू के ब्लैक कलर से एक दो तीन चार फंदे ब्लैक एक दो हम ब्लू से बनाएंगे अब हमारा ब्लैक कलर और बीच में हम ब्लैक कलर के उपर सारे ब्लैक कलर से ही बनाएंगे यह देखिए यह लास्ट फंदे अब हमारा वाइट कलर हो जाएगा तो एक वाइट, एक, दो ब्लैक, एक, दो, तीन वाइट, एक, दो, तीन, चार ब्लैक, और आखरी के दो फंदे हमारे ब्लू रहेंगे. यह देखिए, अब हम रो नमबर 17 पे हैं, जिसमें मैंने ब्लू के उपर ब्लू, ब्लैक के उपर ब्लैक, वाइट के उपर वाइट, फिर यहां सारे फंदे जो कलर जैसे थे वैसे बना लिया, अब यह यलो कलर जो है, यह भी हमारा ब्लैक हो जाएगा, यह एक, दो, तीन, च फंदे और ब्लैक हो गए, और इसके बात के हमारे सारे फंदे ब्लू कलर से रहेंगे, यह देखिए, अब हम रो नमबर 18 पे हैं, जिसमें ब्लू के उपर ब्लू हो गए, यह एक, दो, तीन ब्लैक फंदे भी हमारे ब्लू हो गए, अब हमारा ब्लैक कलर आजाएगा, और ब ब्लैक के उपर हमारे ये ब्लैक कलर से ही बीच में सारे फंदे रहेंगे और ये देखे एक फंदा जो ब्लैक है इसे हम वाइट कलर से बनाएंगे तो एक दो फंदे वाइट के एक हम ब्लैक से बनाएंगे फिर वाइट कलर एक दो तीन चार फंदे वाइट एक, दो, तीन, चार फंदे black और आखरी के दो फंदे हमारे blue हैं देखे रो नंबर 19 है जिसे blue के उपर दो blue हो गये हैं black के उपर हमारे black color ही रहेंगे ये चार फंदे black हैं उन्हें black से बनाएंगे अब हमारा white color गज़र वाइट कलर से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे फंदे ये वाइट क्यों हो गया है? अब हमारे छे वाइट के बाद हमारे ब्लैक कलर आ गया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यार, ये देखे, चौदा फंदे हमारे ब्लैक हो गए और इसके बाद के सारे फंदे हमारे ब्लू से रहेंगे यह देखिए row number 20 पे मैंने blue के उपर सारे blue कर ली हैं और black के उपर सारे black हो गये हैं अब यहाँ पर हमारा white color एक, दो, तीन, चार, पाँच white और यह black color से एक, दो, तीन, चार फंदे black और आखरी के हमारे तीन फंदे blue रहेंगे ये देखे रो नमबर 21 है जिसमें एक दो तीन फंदे ब्लू के एक दो ब्लैक तीन चार पाँच छे फंदे ब्लैक के एक हमारा ये वाइट और फिर यहां से हमारा ब्लैक कलर और ये ब्लैक के उपर हम ब्लैक ही बनाएंगे ये देखे ब्लैक के उपर सारे ब्लैक ये कर लिया और लास्ट वाला ये एक ब्लैक फंदा है इसे हम ब्लू कलर से बनाएंगे और इसके बाद के हमारे सारे फंदे ब्लू से रहेंगे ये देखे हमारी row number 22 है जिसमें मैंने blue के उपर सारे blue कर ली है ये एक black फंदाव हमारा ये blue हो गए है और इसके बाद के फंदे हमारे black रहेंगे और ये देखे ये white फंदाव भी black रहेगा और यहां तक ये पूरे black हो जाएंगे और last में जो तीर फंदे blue हैं उन्हें हम blue से बनाएंगे ये देखे अब हम row number 23 पे हैं जिसमें blue कलर से एक दो फंदे हमारे blue से रहेंगे एक हम black से बनाएंगे एक हमारा फिर blue अब हमारे यहां पे black फंदे आ जाएंगे और यहां पे ये देखे ये जहां तक हमारा black है एक black को छोड़के यहां तक हमारे पूरे फंदे black रहेंगे और ये एक black और उसके बाद के सारे फंदे हमारे blue रहेंगे यह देखिए अब हम प्रो नंबर 24 पे हैं जिसमें ब्लू के उपर सारे पंदे हमारे ब्लू हो गए हैं यह एक ब्लैक पंदा इसे हम ब्लू कलर से बनाएंगे और इसके बाद हमारा यह ब्लैक कलर आजाएगा और यहां तक हम अभी बिन करके आपको दिखाते हैं यह देखिए ब्लैक के उपर ब्लैक हो गए हैं यह आखरी में एक यह जो ब्लैक पंदा आया है इसे अब हम ब्लू कलर से बनाएंगे तो एक दो तीन चार पांच यह पांच पंदे हमारे ब्लू से रहेंगे यह देखिए अब हम रो नमबर 25 पे हैं जिसमें ब्लू के उपर सारे ब्लू हो गए हैं एक ब्लैक पंदे को भी हम ब्लू कर देंगे अब यहां से हमारा ब्लैक पंदा आ जाएगा और ब्लैक के उपर हम ब्लैक बनाएंगे यह देखिए ब्लैक के उपर सारे ब्लैक हो गए हैं लास्ट वाला एक ब्लैक पंदा अब हमारा यह ब्लू कलर से हो जाएगा और फिर इसके बाद के हमारे सारे बंदे ब्लू कलर से बिन जाएंगे यह देखिये अब हम रो नमबर 26 पे हैं इसमें ब्लू के ऊपर सारे ब्लू हो गए हैं यह एक ब्लाक बंदा हमारा ब्लू कलर हो जाएगा और इसके बाद हमारे बीच में जो ब्लैक पंदे हैं उन्हें ब्लैक कलर से ही बनाएंगे और ये लास्ट वाला जो एक ब्लैक पंदा है वो हमारा बलू हो जाएगा और इसके बाद से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये 7 पंदे हमारे बलू से हो जाएंगे यह देखे हम रो नमबर 27 पे हैं जिसमें ये ब्लू के उपर सारे ब्लू हो गए हैं एक ब्लैक बंद हमारा ब्लू अब यहां से 10 बंद हमारे ब्लैक के रहेंगे ये 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और इसके बाद के सारे बंद हमारे ब्लू कलर से रहेंगे ये देखें अब हमारी रो नमबर 28 है जिसमें ब्लू के उपर सारे ब्लू हो गए हैं और एक ब्लैक बंदा भी हमारा ये ब्लू कलर से ही रहेगा ये एक ब्लैक भी हमारा ब्लू हो जाएगा अब यहां पे हमारा ब्लैक कलर आएगा एक, दो ब्लैक और यहां पे हमारा यलो कलर एक, दो, तीन, चार, पांच ये पांच फंदे हमारी यलो से रहेंगे एक दो फंदे ब्लैक से और फिर इसके बाद के सारे फंदे हमारे ब्लू कलर से रहेंगे देखे हम रो नमबर ट्वैंटी नाइन पे हैं जिसमें ब्लू के उपर सारे ब्लू होगे हैं ये ब्लैक को हम ब्लैक से ही बनाएंगे, ये एक, दो फंदे हमारे ये ब्लैक हो गया, अब हमारा यलो कलर, एक, दो, तीन, चार फंदे यलो से, एक, दो हमारा ब्लैक और इसके बाद के सारे फंदे हमारे ब्लू रहेंगे यह देखिए रो नमबर थार्टी है जिसमें मैंने ब्लू के उपर सारे फंदे ब्लू कर लिए हैं अब हमारा ब्लैक कलर है एक, दो हम ब्लैक से बनाएंगे यलो कलर, एक, दो, तीन, चार फंदे यलो से, एक हम ब्लैक से बनाएंगे और फिर इसके बाद के सारे फंदे हमारे ब्लू है, यह देखेंगे अब हम रो नमबर 31 पे हैं 31 रो में अभी ब्लू के उपर सारे ब्लू होके हैं, यह ब्लैक को हम ब्लैक से ही बनाएंगे एक, दो फंदे black से, अब हमारा yellow color, एक, दो, टीन फंदे yellow, एक, दो हम black से बनाएंगे, और इसके बाद के फिर सारे फंदे हमारे blue हैं, ये देखें, row number 32 हैं, जिसमें blue के उपर मैंने सारे blue कर लिये हैं, ये एक black फंदे को भी हम blue color से बनाएंगे, अब हमारा black आ जाएगा, एक दो हम ब्लैक से बनाएंगे एक हमारा यलो फिर ब्लैक कलर से एक दो तीन फंदे ब्लैक और इसके बात के सारे फंदे हमारे ब्लू है यह देखेंगे हम रो नमबर 33 पे हैं जिसमें ब्लू के उपर सारे ब्लू होगे एक ब्लैक पंदे को भी हम ब्लू कलर से बनाएंगे, अब हमारा ब्लैक कलर आ जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच पंदे ब्लैक, और इसके बाद के फिर हमारे सारे पंदे ब्लू रहेंगे, यह देखिए, अब हम रो नमबर 34 पे आएं, जो इस डिजाइन की आखरी रो है, इसमें भी मैंने ब्लू के उपर सारे ब्लू कर लिए है, ब्लू के उपर ब्लू हो गये हैं, एक ब्लैक को मैंने ब्लू किया, अब हमारा ब्लैक कलर, एक, दो, तीन, पंदे ब्लैक, और इसके यह बात के सारे फंदे हमारे ब्लू है यह देखिए प्यारी सी cat की डिजाइन हमारी 34 row में बनकरके तैयार हो गई हैं यह देखिए कितनी प्यारी संदर है इसी design को अकर हम sweater में बनाते हैं तो इसका लुक कैसा आएका भी हमें आपको दिखाते हैं और उसके बाद इस design का graph भी ह उस graph की हर्फ से भी आप इस design को बना सकती हैं यह देखे इस sweater की design और graph को देखने से पहले आप प्लीज मेरे इस channel को like करिए, subscribe करिए और comment करके बताइए कि यह design आपको कैसे लगी Thank you